रामलला अपने भव्य मंदिर में भले ही 22 जनवरी को विराजेंगे, लेकिन अपने मंदिर में आगमन से पहले तैयारियों का एक अलग ही माहौल बनने लगा है। भगवान श्री राम अपने मंदिर में विराजमान होने से पहले राजनीति भी चरम पर पहुंची हुई है। अब तक भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेता और राम जन्मभूमि मंदिर आंदोलन से जुड़े रहे लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी के आमंत्रण का मुद्दा गरमाया हुआ था। दावा किया जा रहा था कि इन दोनों ही वरिष्ठ नेताओं की उम्र को ध्यान में रखते हुए मंदिर के उद्घाटन समारोह से दूर रखा जा सकता है। हालांकि राम मंदिर ट्रस्ट की ओर से भाजपा के शीर्षतम नेता लाल कृष्ण आडवाणी को मंदिर उद्घाटन का न्योता दिए जाने की बात भी सामने आई है। विपक्षी दलों की ओर से इस आयोजन पर प्रतिक्रिया आने लगी है। ग्रेटर नोएडा पहुंचे Samajwadi Party अध्यक्ष और उत्तर प्रदेश के former chief minister Akhilesh Yadav की भी प्रतिक्रिया सामने आई। उन्होंने आमंत्रण मिलने पर कार्यक्रम में शामिल होने के संकेत दिए। akhilesh yadav ने Ram Mandir के उद्घाटन समारोह में शामिल होने को लेकर बड़ी बात कही। उन्होंने कहा कि अगर मुझे राम जन्मभूमि मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने का आमंत्रण मिला तो मैं इसमें जरूर शामिल होऊंगा। नोएडा में मीडिया से बातचीत के दौरान akhilesh yadav ने इस मुद्दे पर खुलकर बात रखी। इससे पहले पार्टी महासचिव शिवपाल यादव भी Ram Mandir को लेकर लगातार बयान दे रहे हैं। पिछले दिनों उन्होंने कहा कि Ram Mandir किसी एक पार्टी की ओर से नहीं तैयार किया गया। भगवान राम सबके हैं, उनका मंदिर सबका है, हम लोग सनातन को मानने वाले लोग हैं। ऐसे में Samajwadi Party अपनी रणनीति में बदलाव करती हुई नजर आ रही है। आपको बता दें कि वर्ष 1990 में मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के अयोध्या में कार सेवकों पर गोली चलवाने के आरोप लगते रहे हैं। इसको लेकर भाजपा उन्हें और Samajwadi Party को घेरती रही है। Samajwadi Party की ओर से भी मुस्लिम तुष्टिकरण के आरोपों पर अब तक कोई प्रतिक्रिया नहीं दी जाती थी। अल्पसंख्यक समाज में पार्टी की छवि बेहतर बनी हुई थी। हालांकि अब स्थिति में बदलाव हुआ है। पार्टी अपने बयानों के जरिए सॉफ्ट हिंदुत्व की राह पर जाती हुई नजर आती है। akhilesh yadav के बयान को भी इसी नजरिए से देखा जा रहा है। तो वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और सोनिया गांधी को अयोध्या में Ram Mandir के नए प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने का न्योता मिला है। अयोध्या में यह कार्यक्रम 22 जनवरी 2024 को होने वाला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मुख्य यजमान होंगे, वो ही प्राण प्रतिष्ठा की पूजा करेंगे। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की तरफ से खड़गे, सोनिया गांधी के अलावा लोकसभा में कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी को भी निमंत्रण दिया गया। हालांकि कांग्रेस नेता इस समारोह में हिस्सा लेंगे या नहीं, ये तय नहीं है। सोर्सेस का कहना है कि वरिष्ठ कांग्रेसी नेताओं के समारोह में शामिल होने की संभावना ना के बराबर है। सोर्सेस ये भी कहते हैं कि सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे और चौधरी को व्यक्तिगत रूप से निमंत्रण भेजा गया है। समारोह के लिए पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह और एच डी देवगौड़ा साहब को भी निमंत्रण दिया गया है। सोर्सेज ये भी बताती हैं कि ट्रस्ट से जुड़े लोगों के एक डेलीगेशन ने निमंत्रण दिया है। आने वाले दिनों में अन्य विपक्षी नेताओं को भी निमंत्रण भेजे जाने की संभावना है। Ram Mandir के प्राण प्रतिष्ठा की तैयारी तेजी से चल रही है। इस प्राण प्रतिष्ठा के लिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट की ओर से देश के कई बड़े नेताओं को निमंत्रण भेजा जा रहा है और अब तक कई फिल्मी कलाकारों, वैज्ञानिकों, खिलाड़ी और बड़े उद्योगपतियों को भी यह निमंत्रण भेजा जा चुका है।